ITTEHAD NEWS को देखने से पहले सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिएगा।
अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ITTEHAD NEWS में आप सभी का खैर मकदम। हमने इससे पहले भी कहा था कि आखिर क्या फैसले लिए जाए, इस पर हुकूमत काफ़ी कंफ्यूज है। लिहाजा इसी के मद्देनज़र रियासत हुकूमत ने एक बार फिर अपना फैसला बदल लिया है। वज़ीर आला येडियूरप्पा ने रात के कर्फ्यू के ऐलान को खुद ही रद्द करते हुए अपने ही फैसले को वापस लिया। वज़ीर आला दफ्तर से फौरी तौर पर ऐलान करते हुए फैसला दिया गया है कि रात के कर्फ्यू को पीछे लिया गया, लिहाजा कुछ पाबंदियां ज़रूर रहेंगी। वैसे भी इस फैसले को लागू करने के लिए अलग अलग वजूहात पेश किए जा रहे हैं। कभी नया कोरोना वापसी कर रहा है तो कभी नए साल के जश्न के मद्देनज़र काफ़ी लोगों की भीड़ होती है और सोशल डिस्टेंसिंग नहीं रहता, जिसकी वजह से कोरोना के इम्कानात हो सकते हैं। लिहाजा फासलों को बरकरार रखने के लिए ताकि कोरोना आलमी वबा से अवाम बच सके, लिहाजा इस बात पर भी काफ़ी एतराज़ात अवाम की जानिब से किए गए, जिसमें खासकर भाजपा और दीगर सियासी पार्टियों को लाखों की भीड़ इकट्ठा करते हुए इस पर बारहा तज़किरा भी हुआ है। ऐसा लगता है कि लोगों को कोरोना वबा से बचाने के लिए भीड़ इकट्ठा न होने का मशवरा देना हुकूमत का ढोंग लगता है, क्योंकि यह खुद अमल नहीं करते हैं और शायद इसी वजह से रियासती हुकूमत ने यह फैसला वापस लिया हो, ऐसा भी आवाम की जानिब से कहा जा रहा है। मरकजी हुकूमत हो या रियासती हुकूमत, बार बार कोरोना को लेकर कुछ ना कुछ हिदायत मशवरे देते रहते। कभी कभी हमारे वज़ीर आज़म भी मुंह पर आधा मफलर लगाकर कोरोना को मामूली ना समझने की बात कहते रहते। सवाल ये भी पूछना लाजमी हो जाता है कि अगर कुछ लोग कोरोना की मुखालिफत कर रहे हैं या फिर इसे साजिश कर रहे हैं तो इन पर कार्रवाई होनी चाहिए, क्योंकि अवाम को ये लोग गुमराह कर रहे हैं। लिहाजा जबकि पूरी दुनिया में लोगों के मरने की बात कही जा रही है, यहाँ तक कि मक्का मदीना भी बंद किया गया है। इंडो वियतनाम मेडिकल बोर्ड के कुछ डॉक्टर्स पहले दिन से ही कोरोना की मुखालिफत कर रहे हैं और इन्होंने सरे से इस बात का इनकार किया है कि कोरोना सिर्फ दुनिया पर इख्तदार हासिल करने की साजिश है, जिसमें सबसे पहला और बड़ा भारत ही मोहरा है, इनका ऐसा कहना। अब एक और वीडियो इनकी जानिब से शाया किया गया है, जिसमें मैं उन्होंने मोबाइल की रिंगटोन, जिसमें कोरोना पर लंबी चौड़ी बात कही जाती है कि सोशल डिस्टेंसिंग, खांसी सर्दी बुखार है तो आप फला नंबर पर राब्ता कायम करें वगैरह। और ख़ास बात यह भी है कि दुनिया में सिर्फ तीन ही देश है जहां मोबाइल की रिंगटोन इस तरह की कोरोना से बचने की बात कहती है, जिसमें भारत, नेपाल और बांग्लादेश है। लिहाजा इंडो वियतनाम मेडिकल बोर्ड की जानिब से कुल तेरह सवाल पूछे गए, जिसमें पीपी किट पर भी सवाल किए गए। आखिर इस किट को पहनने की सलाह किसने दी और किसने यह कहा कि इस किट की वजह से बीमारी नहीं फैलती। कहने का मतलब ये पीपी किट भी फर्जी है और झूठ के जरिए किट के कारोबार करने की बात इन लोगों की जानिब से कही जा रही है। लाश की बेहुरमती पर भी सवाल उठाते हुए उन्होंने कहा कि क्या कोई मुर्दा भी बीमारी फैला सकता है। स्वैब टेस्टिंग को भी कटघरे में खड़ा करते हुए कहा कि किसने इसे सही ठहराया, तो डब्ल्यू एच ओ के इशारे पर दुनिया भर में इस पर अमल किया जा रहा है। कोरोना रात को सिर्फ भारत में आता है, ऐसा भी इनका कहना है। सिर्फ भारत में ही रात का कर्फ्यू लगा दिया जाता है, इसलिए क्या सिर्फ भारत में ही कोरोना रात को आता है, ऐसा भी मेडिकल बोर्ड की जानिब से कहा जा रहा है। इन्होंने सियासी इजलासों में कोरोना क्यों नहीं आता, ये भी सवाल किया है। आरोग्य सेतु पर भी इस मेडिकल बोर्ड ने सवाल उठाते हुए कहा कि कोरोना महामारी का 12 मार्च को हुकूमत की जानिब से ऐलान किया गया, जबकि 20 दिनों में ही आरोग्य सेतु ऐप 12 जबानों में तैयार हुआ था। डॉक्टर विश्वरूप का कहना है कि अगर अमेरिका जैसा मुल्क भी इस ऐप को अगर बनाना चाहे तो साल भर में भी नहीं बना सकता, क्योंकि यह 12 जबानों में बनाया गया है। पर भारत ने सिर्फ 20 दिन में कैसे बनाया? कहने का मतलब इंडो वियतनाम मेडिकल बोर्ड ने सीधे मोदी हुकूमत पर ही सवाल उठाए हैं। दुनिया भर में और भी मुख्तलिफ मुल्कों से कोरोना साजिश को लेकर आवाजें उठ रही हैं। अगर वाकई जैसे इंडो वियतनाम मेडिकल बोर्ड अगर झूठ बोल रहा है तो जाहिर है इन पर कार्रवाई होनी चाहिए या फिर इनकी बातों को झुटलाने वाली दलीलें पेश करनी चाहिए। इसका मतलब कहीं तो कुछ छिपा हुआ है, वरना हुकूमत पर अगर छोटा सा भी सोशल मीडिया पर, फेसबुक या व्हाट्सएप पर तंज किया जाता है तो फौरी तौर पर गिरफ्तार करने वाले अब कहाँ हैं? इतना बड़ा कोरोना को फ्रॉड कहने पर भी खामोशी क्यों है? कई डॉक्टरों की जानिब से तो तेरह सवाल किए गए हैं और कहा कि पेंडेमिक यानी महामारी या आलमी वबा महज एक साजिश है जिसका करता धरता कोई और ही है। इसी तरह मुंबई हमले पर भी लिखी किताब यानी कि एक वाकया यह भी याद आता है कि इसी तरह से मुंबई हमले पर जो किताब लिखी गई थी जिसमें भारत में बढ़ते भगवा आतंकवाद पर सवाल उठाते हुए कहा कि एटीएस अफसर हेमंत करकरे को मारने वाले हिंदुत्व तंजीम के अफराद थे, क्योंकि मुंबई हमले की जांच हो या फिर मालेगांव धमाके की जांच हो, इसे पाकिस्तानी आतंकियों का हमला साबित किया जा रहा था, जबकि इसके पीछे भारत की ही फिरका परस्त तंजीमें थी। और इसी तहकीक के चलते कर्नल पुरोहित, जोशी, प्रज्ञा ठाकुर, असीमानंदर और भी दीगर हिंदुत्व लीडरों का हाथ होने की बात सामने आई। करकरे को किसने मारा नाम की किताब उस वक्त के आईजीपी एस एम मुशरिफ ने लिखी और इसमें भारत के मुख्तलिफ शोबों में किस तरह हिंदुत्व के शिद्दत पसंद दाखिल हुए हैं, इसका जिक्र उन्होंने किया था।
करकरे को भी हिंदुत्व तंजीमों ने ही मारने की बात इस किताब में कही है। प्रज्ञा ठाकुर ने रिहाई के बाद हेमंत करकरे को देशद्रोही तक कहा था। वाज़ेह रहे कि भारत में बढ़ते भगवा आतंकवाद पर हेमंत करकरे ने बेबाकी के साथ कार्रवाई की थी, जिस पर करकरे को किसने मारा किताब लिखी गई थी। कहने का मतलब यह है कि अगर मुशर्रफ की किताब गलत थी, साबिक रियासत महाराष्ट्र के आईजीपी एस एम मुशर्रफ ने गलत इल्जाम लगाए गए थे तो इन पर कार्रवाई क्यों नहीं की गई थी? मतलब किताब में जो भी लिखा था कहीं ना कहीं दलाइल की बुनियाद पर था। उसी तरह अब जब इंडो वियतनाम मेडिकल बोर्ड और दीगर डॉक्टर्स जब कोरोना को साजिश कह रहे हैं, दलाइल भी पेश कर रहे हैं, प्रेस कॉन्फ्रेंस और सोशल मीडिया के जरिए लाखों लोगों तक पहुंचकर कोरोना साजिश है को वाजा भी कर रहे हैं, तो हुकूमतें इन पर कार्रवाई क्यों नहीं करती? लिहाजा शक होना लाजिम है, पर अवाम तो तमाशगीर बनने की आदत है, जितना कहा जाता है उतना ही अमल करने के आदी हैं, फिर चाहे वो सच हो या झूठ हो। ITTEHAD NEWS देखने के लिए शुक्रिया। अल्लाह हाफिज।